हलो दोस्तो अभी हम आ चुके हैं जौनपूर में बीर बहादूर सिंग पुर्वांचल विश्व विद्याले के मेन गेट पर खड़े हैं और आज हम आपको दिखाएंगे पुर्वांचल महा विश्व विद्याले का पूरा दिरिश से दोस्तो ये जौनपूर में इस्थित पुर्वांचल विश्व विद्याले पांच जिलो में 366 महा विद्याले का संचालन करता है और दोस्तो इस विढे में करीब पांच लाग छात्रों का सिच्छल होता है और दोस्तो इस विढे से छात्र सिच्छा पराप्त करके देश-विदेश जा कर अपने एतहसिक जौनपूर और इस बीर बहादूर सिंग पुरवानचल विष्विद्याले का नाम रौसन कर रहे हैं तो दोस्तो अभी हम चलते हैं इस विष्विद्याले के अंदर और आपको दिखाते हैं कि ये विष्विद्याले अंदर से कैसा है तो दोस्तो हमारे वीडियो के अंध तक आप बने रहे दोस्तो आपके लिए लाइक शेयर करना बिल्कुल फिरी है लेकिन ये हमारे मनुबल को बढ़ाता है तो प्लीज दोस्तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर करिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्स्राइब जरूर कर दें स्वर्गिय बीर बहादुर सिंग की इस्मृति में बीर बहादुर सिंग पुर्वांचल विश्व विद्याले रखा गया इस विश्व विद्याले के अस्थापना के साथ ही गोरतपुर विश्व विद्याले के कारे छेत्र का एक बड़ा भाग इसमें अस्थांतरित कर दिय इस विश्व विद्याले में पूर्वी उत्तर प्रदेश के जौनपूर, आजमगर, माउ, गाजीपूर, बलिया, वरारसी, चंदावली, मिर्जापूर, भधोही, कौसामभी, इलाबाद, तथा सोनभध्र, सहित, कुल बारा जीलों के 68 महा विद्याले को ये विश्व विद सासन ने विश्व विद्याले हेतु भूमी अधिगरीत करने के लिए कुल 85 लाख रुपय की धनरासी 68 पद स्विकृत किये, सासन द्वारा सुचित पदों पर नियुक्ती हुई और यहीं से विश्व विद्याले की विकास यात्रा प्रारंब हुई जिला प्रशासन ने जौनपूर सहर से लगभग 12 किलोमीटर दूर जौनपूर सागंज मार्ग पर लोगों के ठक प्रयास से देवकली जशोपूर ग्राम 171.5 एकड भूमी अधिगरीत कर विश्व विद्याले को उपलब्ध कराई गई 1994 में विश्व विद्याले ने अपने नौ निर्मित निजी प्रशासनिक भवन में कार्य करना प्रारंब किया और इसी के साथ ही विश्व विद्याले का आवासी ये स्वरूप बिक्सित होना प्रारंब हुआ बरतमान में परिसर इस्तिती विभिन पाठ कर्मों में सिच्छा गरहल कर रहे छात्र शात्राओं के लिए आधनिक सुवदाओं से यूप्त छात्रवास की सुवदा उपलब्ध है अध्यापक आधकारियों एवं करमचारियों के रहने के लिए फ्लैफ्स तथा ट्रांजिस्ट हास्टल की भी ब्योस्ता है इसके अलावा छात्र सुवदा केंद्रे सांगोष्टी भवन इस्तिती ग्रीह सिच्छक अतिती ग्रीह राश्टी ये सेवा योजना भवन है इसके साथ ही विभिन संकारियों के लिए अलग अलग भवनों का निर्मान किया गया है जो अत्याधिनिक लैव इंटरनेट वाइफाई एवं सीसी कैमरों से सुसर्जित है विद्यार्थियों को सहर से दूर परिसर में उच्छ गुडवत्ता से यूक्त सैच्छडिक वातावरल प्रदान करने के लिए विभिका नंद केंदरी पुस्तकालय संचालित है इसमें प्रमप्रागत पुस्तकालय सुवधा के अत्रिक थे इसका आधुनकी करण करके लाइबरेरी के तहत छात्रों को ई-बुक की सुवधा उपलब्ध कराई गई है परिसर के छात्रों को विभिन खेलों में प्रदर्शन के योग बनाने हे तू आधुनिक खेल सुब्धा से योगत एक लब स्टेडियम का भी निर्मान किया गया है विश्विद्याले के खिलाडियों ने अपने उत्किर्ष्ट प्रदर्शन के विश्विद्याले का नाम अंतरराष्टी उचायों पर पहुचाया है। इंजिनियरिंग संस्थान के विद्यार्थियों द्वारा समाजिक दायित्यों का निर्वाहन करते हुए विश्य विद्याले के पड़ोसी गाउं देवकली है। आधुनिक संसाधन बच्चों को निशुल कोचिंग पढ़ाई जाती है। बरतमान में प्रुवांचल के पांच जनपतों जौनपूर, आजमगर, गाजीपर, माउं एवं इलहाबाद के 805 मह विद्याले विश्य विद्याले से सबद्ध है। विश्य विद्याले परिसर में सनातक अस्तर पर ला, बीए, एललबी और इंजिनिरिंग की चाह साखाओं एलेक्ट्रिक इंजिनिरिंग, एलेक्ट्रिक्स एंड कम्यूकेशन इंजिनिरिंग, एलेक्ट्रोनिक्स एंड इंस्टूमेशन, इंजिनिरिंग कंप्यूटर साइ MBE, Agri Business, E-Commerce, SFC, MHRD, Communication, विवहारिक, मनो विज्ञान, MC, MSC, Bio Technology, परियवरण, विज्ञान, Applied Micro Biology, Applied Biochemistry, विश्यों की सिच्छा प्रदान की जाती है यहां से सिच्छा प्राप्त कर छात्र, राष्टी एवं अंतर राष्टी अस्तर पर विश्व विद्याले का नाम रोशन कर रहे हैं दोस्तों विश्व विद्याले जौनपूर सागन जोट पर एतिहासिक सहर जौनपूर से 10 किलो मीटर दूरी पर इस्थित है जौनपूर अनराजियों के साथ रेल सडक और हवाई मार्ग से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है प्राथमिक्ता वाले छेत्र जिनके लिए विश्व विद्याले अपना सर्वसेष्ट प्रयास कर रहा है 68 कालेजों से शुरू हुकर विश्व विद्याले ने सनातक और अशनात कोतर कालेजों पूर्वी उत्तर परदेश के पांच जिलों में लगभग 3,80,000 शात्रों के नामंकन के साथ गदविधियों का दायरा बढ़ा दिया है दोस्तो हमारी आपसे रिक्विस्ट है कि आप हमारे वीडियो को लाइक शेयर करके हमारे चैनल को सब्स्राइब करना बिलकुल न भूले और दोस्तो बेल आइकन भी दबा दें ताकि हमारी बनाई हुई वीडियो आप तक पहुँच सके